अगर आप एक Instagram Users हैं या Instagram को यूज करते हैं अगर आप अपने Instagram Accounts को अच्छे बूश्ट पर ले जाना चाहते हैं मलब एक अच्छे लेबल ले जाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अपनी Instagram पेConConsist Settings को enable करना चाहिए और आपको कैसे कैसे post करना चाहिए क्या-क्या जो है आपको terms condition को follow करना चाहिए और आप जो एपने instagram accounts पर अच्छे खासे followers को भी gain करा सकते हैं यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा instagram से रिलेटिव कैसे आप अपने instagram को जो है growth करा सकते हैं तो तो फ्रेंड मेरा नाम नीरच इस चैनल का होस्ट और आपका दोश टेक्निकल नीरच इटीसी तो आए दिखाते हैं आप सभी अपने इस्टाग्राम को कैसे ग्रो कराएंगे पिले स्टोर पे आप सभी को बहुत थर्ड पाटी अप्लिकेशन मिल जाते हैं तरह तरह के जो करा सकते हैं और अपने फालोवर्स को गेन करा सकते हैं तो यहां पर अगर एक थर्ड पाटी अप्लिकेशन का यूज करते हैं आपको अपने इस्टाग्राम अप्लिकेशन का यूज करके आप अपने इस्टाग्राम अप्लिकेशन का यूज करके आप अपने इस्टाग्रा एकाउंट जो है है होने का डर रहता है तो यहां पर जो है ऐसे अप्लिकेशन का यूज ना करें मैं आप सभी को बताऊंगा कुछ ऐसे सेटिंग जो आप इन्हें फॉलो करके आप अपने इस्टाग्राम को जो है ग्रोव पे ले जा सकते हैं अच्छे बुस्ट पे ले जा सक हमारे पोश्ट में हमारे जो अच्छी खास लाइक्स पी आती हैं मैं सबसे पहले आपको कुछ पॉइंट के बारे में बताऊंगा जो आपको अपने इस्टाग्राम एकाउंट के साथ करना चाहिए, आप अपने इस्टाग्राम एकाउंट को अगर परसनल है तो आप उसे बिजनेस कर लेजिए, अगर आप परसनल रखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, अगर आप जो है बिजनेस में करना चाहते हैं, पब्लिक से अपने अप आपके Instagram पो जो है रिच बढ़ेगा रिच बढ़ने से आपको जो है एक दूसरे लोग जो आपको फॉलो करना इस्टाट कर देंगे और आपके जो है फॉलोवर्स ऐसे आने लगेंगे आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को फॉलो कीजिए लेकिन ऐसा नहीं है कि आप एक दि साम पर फॉलोवर्स बढ़ेंगे और एक दूसरे की जो है स्टोरी स्टोरी पर आप जरूर लगाईए वहां पर स्टेटस लगाईए एक दूसरी के पोश्ट को उन्हें क्रेडिट दीजिए मेंसिन कीजिए सब चीच कीजिए यहां पर ऐसा करने से आपके एकाउंस का तो गाईस यहां पर आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे उसके बाद जो है नीचे की साइड में अगर आप देखते हैं तो आपको सेटिंग्स का एक आप्सन मिलेगा सरकल के साथ यहां पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको अपने एकाउंस पर क्लिक करना है एकाउंट्स पे क्लिक करने बदना सता उपर को इस को करेंगे और Ready के तरह आप देखेंगे यहां पर सुछ टूल शुँग आप इjacчес कंड मिपरात तो बीजनेस ईकाउंट्स आप कोजो है तो है अगर आपको से आपट चैनrão पर नहीं यहां की तरह आप देखते हैं तो फोटोगराफी आपको आपको सो कर रहा है उपर की तरह देख सकते हैं मेरे नैम के नीचे I यहां पर आपका सबसे अच्छा लिखा हुआ है तो यहां पर भी एक अट्रक्टिव होना चाहिए और लोगों आपका बनिया होना चाहिए इस्टाग्राम पर तो कोई दिक्कत नहीं और दूसरी बात कैसे आप जो है फॉलोवर कैसे गेंड कर सकते हैं यहां पर आपके बहु अपनी स्टोरी पर लगांका हैंD कों अपनी स्टोरीप लगाली जैसे मा लिजए, कोई पोश्ट को ले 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 लीं, यहां इहां पर दे लिए इस ट्यो akah पोश्ट लृडरान क हुषतने हैं यहां पे अमेजिन कर दे रहा हुँ उसके बाद इस्टोरी को मैं पोश्ट कर दे। यहां पे आप जोको फोटो पर में था मैं आप इस इर्फेंसि पर दाए हूं, लोगों के। को यह ंटि अपे nerd qr the और देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यह जो है 120 likes है, ऐसे से मतलब मैंने post किया है, यहां पर जो अच्छे खासे likes जो है आना start हो चुके हैं, और आपको जो है, यहां पर आप देख सकते हैं मेरी post, अभी 42 जो है, 42 post है, यहां पर जो है, 951 मेरे followers हो गया है, अभी तक मैंने logo को 3088 लोगों को मैंने follow किया है, तो यहां पर जित बलत तरीके का application या third party application अगर आप यूज करते हैं तो इस तरीके आप अपने Instagram accounts को खो देंगे बलत आपका Instagram account जो है hack हो जाएगा तो आपको जो है कोई भी third party application को use नहीं करना है आप सभी को तो यहां पर मैं जाते से जादा लोगों को आप फॉलो कीजिए और अपने एकाउंट्स में जाते से जादा एक्टिव रही है अगर मैं आपको दिखा दूँ अपना जो है पर्सनल एकाउंट्स यह आप देख सकते हैं जो मैंने टेक्निकल नीरेज एटिसी के लिए बनाया तो यहां पर देख सकते हैं मैंने 93 पोस्ट कर दिया जो कि अब 688 जो है यहां पर फॉल्वर्स मेरे हैं अभी 200 लोगों को सिर्फ मैंने फॉलो किये फॉलो कर रखा है यहां पर देख सकते हैं मेरे पोस्ट पर लाइक्स बिल्कुल नहीं आते हैं यहां पर आप देख सकते ह पर यही ट्रम्स कंडिशन है तो यहां पर आपको एक्टीव रहना है और यहां पर मैं आपको दिखा दूँ जो पोस्ट करते समय आपको कौन-कौन से फॉलोवर से या कौन-कौन से टैग्स यूच करने हैं आप जाते से ज़्यादा टैग्स यूच की दिए और उसके बाद लोगों को मेंसिन कीजिए अपने पोस्ट में जैसा कि मैं अपने पोस्ट पर मेंसिन करता हूं और उसके बाद जो है मैं टैग्स करता हूं यह आप देख सकते हैं आप जिस कैड़िगरी से अपने इस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं उस कैड़िगरी से आप अपने पोस् कितने लोग नो देखा है उसके बाद क्या रिस्पॉंस आपको दिया है तो आप यह देख सकते हैं अभी मैंने फिला लिए दो पुश्ट अभी किया है यहां पर कोई लोग जो है कोई ब्यूस नहीं है और उसके बाद आप अप आते हैं अक बाद नीचे के दरह अगर आप द बाद दिखाता है यहां पर सकते हैं ऐसे आपको 400,404 अपर स दिकाते हैं अच्छा इंप्रेशन आ रहा है three i7 outrage और उसके बाद मैंने कितने कितने टाइम पे जो है यहां पर आप दिक सकते हैं कितने कितने Taco में कितने आइंट इन नो west प्रफाइल को यहां से अपर सभी लोगों को पता करा सकते हैं कितने जो हैं कितना ग्रों कर सकते हैं अपर उसके बाद एज वाइज बी है यहां पर कितने हैं यह को aap कितने परसेंटर के फालोर आते हैं कितने टाम तक यहां पर जो आउडियंस को जीच कर सकते हैं यह भी बिल्कुल वाइटी इस्टूडियो बीटे के तरीका काम करता है यहाँ पर ऐसे से जो अपने इस्टाग्राम की गुरोध कर सकते हैं आप सभी लोग तो आई होप वीडियो आप सभी को पसंद आये होगा अगर आपको कोई भी डौ को फॉलोग करना है क्या क्या टम्स कंडिशन को फॉलोग करना जैसा कि आप सभी ने वीडियो में देखा तो आई होप वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर आपको कोई भी डौट हो या कोई पी गलत या सुजा हो तो मुझे कमेड में आप जरूर बताइएगा मै तब तक के लिए महादेव जहिन बंदे मात्रा मिलते हैं नेक्स वीडियो के लिए तब तक के लिए बाई बाई